Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Cryptocurrency market में नैरेटिव्स फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है एंड ये हम सब लोग जानते हैं, अकॉर्डिंगली अपना पोर्टफोलियो भी बनाते हैं। बट यहाँ पे नैरेटिव्स फॉलो करते हुए उस नैरेटिव में कौन-कौन से ऐसे क्रिप्टोज हैं जो काफ़ी सेफ हैं, जिनमें थोड़ा सा रिस्क है एंड जिनमें काफ़ी ज़्यादा रिस्क है, ये फिगर आउट करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट होता है for our portfolio. Remember, not all cryptos will give you the massive returns. कुछ ऐसे क्रिप्टोज हो सकते हैं जो सेफ हैं बट वहां पे आपको उतना ज़्यादा रिटर्न नहीं मिलता। यहाँ पे जितने आप लोअर कैप क्रिप्टोज में जाते रहते हो उतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन इंक्रीज होती है, बट यहाँ पे एक्सपेक्टेशन के साथ इंक्रीज होता है द रिस्क. दो रिस्क आप लोग लेते हो in the lower cap cryptos. आज बात करेंगे एक ऐसे नैरेटिव की जिसके बारे में हर कोई कॉन्फिडेंट है। आज बात करेंगे एक ऐसे नैरेटिव की जिसका फ्यूचर यहाँ पे काफ़ी पॉजिटिव लगता है। एक ऐसे नैरेटिव की जहाँ पे यस काफ़ी क्रिप्टोज हमने भी परचेज करे हैं। I am sure आप लोगों ने इस नैरेटिव के बारे में ज़रूर सुना होगा। We are talking about artificial intelligence. AI की बात हर कोई कर रहा है, इलॉन मस्क हो या कोई भी कंट्री हो, they want to adapt into AI, but AI अभी तक कंप्लीटली मार्केट में नहीं आया। चाहे यहाँ पे हम क्रिप्टोज की बात करें या क्रिप्टोज को साइड में रख के भी अगर हम लोग देखते हैं तो एआई का नैरेटिव काफ़ी बड़ा हो रहा है। बट एआई में इन्वेस्ट करने से पहले या उन क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करने से पहले जो यहाँ पे एआई कैटेगरी में आते हैं, यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये जानना कि किन क्रिप्टोज में कितना रिस्क है एआई में एंड कौन-कौन से ऐसे क्रिप्टोज हैं जिसमें हम लोगों ने इन्वेस्ट करा। लुकिंग इनटू द पोर्टफोलियो ये कहना बहुत ईजी है कि एआई के क्रिप्टोज परचेज कर लीजिए। There are like thousands of cryptos in AI sector. Obviously आप सब क्रिप्टोज में यहाँ पे परचेज नहीं कर पाओगे। एआई इनफैक्ट एक ऐसा सेक्टर जरूर रहा है जो 2023 के स्टार्टिंग से काफी ज्यादा पंप हुआ था। चाहे हम बात करें यहाँ पे बड़े प्लेयर्स की, चाहे हम बात करें वो low cap क्रिप्टोज की, but when the market is down यहाँ पे एआई सेक्टर भी प्लम्पेड डाउन हुआ। एंड आज के टाइम में एक परफेक्ट अपॉर्चुनिटी यहाँ पे प्रोवाइड करता है टू दी रिटेल इन्वेस्टर जो नए मार्केट में आ रहे हैं या जिनके पास अभी फंड्स बचे हुए हैं। I understand यहाँ पे काफी लोग ऐसे भी हैं जो ये बोलते हैं हमारे पास फंड्स नहीं है आप टू इन्वेस्ट। वेल, अगर आपके पास फंड्स नहीं है कोई भी आपको फोर्स नहीं कर रहा, but in case if you have funds, in case अगर आप मार्केट में नए आए हो तो ये कुछ ऐसे क्रिप्टोज हैं इन एआई सेक्टर जिसमें हम लोगों ने इन्वेस्ट करा। क्या हम उनसे एक्सपेक्टेशन करते हैं? कौन से ऐसे क्रिप्टोज हैं यहाँ पे जो काफ़ी ज़्यादा रिस्क अपने साथ लेकर आते हैं एंड कौन से ऐसे क्रिप्टोज हैं जिनमें हमारा रिस्क जो है वो काफ़ी कम हो जाता है। इन सब चीज़ों के बारे में बात करने के लिए चलते हैं एक बार कॉइन मार्केट कैप पे, मार्केट का हाल देखते हैं एंड बात करते हैं अबाउट दिस सेक्टर जो पिछले दो साल से इनफैक्ट 2023 के स्टार्टिंग से काफ़ी ज़्यादा बुलिश था। आज के टाइम में भी लोग एआई के बारे में बात कर रहे हैं तो ये बोलना बहुत ईजी है कि ये ट्रेंड जो है वो मार्केट में कंटिन्यू रहेगा till the bull season and काफी अच्छे रिटर्न जो है वो ये पर्टिकुलर सेक्टर जो है हमें प्रोवाइड कर सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन मार्केट कैप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is down 1.68%। Total market cap की बात करें that is 2.13 trillion dollars.
बात करें डोमिनेंस की, बीटीसी का dominance is 53.5%, ETH dominance is 17.5%। जो हमें ये डाउन साइड देखने को मिल रहा है currently in the cryptocurrency market, इसके बारे में हमने अपने ट्विटर हैंडल में भी बात करी, जहां पे हमने बात करी कि crypto market falls ahead of the US CPI data release. आज की डेट में यहाँ पे यूएस का सीपीआई डेटा जो है वो सामने आने वाला है एंड यस, काफी इंपॉर्टेंट रोल वो प्ले करेगा in the overall cryptocurrency market. FOMC interest rate कब कम करेगा, that depends कि यहाँ पे सीपीआई डेटा क्या आता है। एंड इसी चीज को लेके कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन मार्क जो है वो खड़ा हो रहा है। हाल फिलहाल की बात करें तो यस, crypto मार्केट यहाँ पे डिप में गई थी। All the bears started to speak about the cryptocurrency market, कैसे उन्होंने बताया था कि मार्केट यहाँ पे डाउन जाएगी। बट ओवरऑल साइड एक लंबी पिक्चर जहां पे हम लोग देखते हैं cryptocurrency मार्केट की, specially the last quarter of 2024, वहां पे काफी लोगों को उम्मीद है कि bitcoin काफी अच्छा पंप हो सकता है। एंड विद that यहाँ पे ये जरूरी हो जाता है टू मेक प्रॉफिट्स कि हम लोग क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करें। bitcoin की जहां पे हम लोग बात करते हैं currently sitting at $58,000, it is down 2.15% in the last 24 hours. Ethereum की बात करते हैं $3,105, करंटली डाउन 0.18%। ईथ के ईटीएफ्स भी अब इतना ज्यादा दूर नहीं है। विद ऑल that said, यहाँ पे हम लोग बात करते हैं एआई सेक्टर की, वन ऑफ द सेक्टर जिसके लेके मैं पर्सनली काफी ज्यादा बुलिश हूँ। हम लोगों ने यहाँ पे कुछ सेक्टर्स जो हैं या कैटेगरी जो है वो फिगर आउट कर रखी है अपने पोर्टफोलियो में, जहाँ पे हम लोग एआई की बात करते हैं, जहाँ पे हम लोग गेमिंग की बात करते हैं, जहाँ पे हम आरडब्ल्यूए की बात करते हैं, मीम कॉइन्स की बात करते हैं एंड डेफिनेटली कुछ top altcoins की बात करते हैं। ये पांचों कैटेगरीज मिक्स करके हमने अपना कंप्लीट पोर्टफोलियो आज के टाइम में बना रखा है। And yes, we can very easily say कि हम लोग काफी अच्छा यहाँ पे रिटर्न्स लेंगे। अगर bitcoin यहाँ पे पंप होता है, वो बुल मार्केट यहाँ पे देखने को मिलती है, तो ये सारे के सारे सेक्टर्स यहाँ पे काफी अच्छे रिटर्न देने की एक पॉसिबिलिटी जरूर रखते हैं। अब बात कर लेते हैं रिगार्डिंग एआई। एआई में कौन-कौन से ऐसे क्रिप्टोज है जहां पे आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो थोड़ी सेफ, थोड़ी सिक्योर रहती है। डेफिनेटली यहाँ पे हम सब लोग बात करते हैं नियर प्रोटोकॉल की। नियर प्रोटोकॉल जो कि एक लेयर वन है in the cryptocurrency market, इसको आप देख सकते हो from the perspective of layer one as well. Vitalik ने काफी तारीफें यहाँ पे करी थी नियर की। प्रीवियस ऑल टाइम हाई की जहां पे हम लोग बात करते हैं that was twenty dollars and forty two cents, currently down seventy seven percent from its previous all time high. Near से काफी लोगों को उम्मीद है कि एक नया ऑल टाइम हाई बनाएगा, स्पेशली जब से ये आया है एक ऐसे सेक्टर में जो काफी ज्यादा बुलिश है। वेल, यहाँ पे जितने भी डाउटर्स थे वो कहीं ना कहीं साइलेंट हो चुके हैं and people are buying it. हम लोगों के भी अगर यहाँ पे बाइंग की बात करें तो हम लोगों ने वन डॉलर के आसपास इसको परचेज करा। बट यस, नियर एक ऐसा crypto है इन एआई सेक्टर जहां पे आपकी इन्वेस्टमेंट थोड़ी सेफ, थोड़ी सिक्योर जरूर रहती है। You can not be completely safe, completely secure in the cryptocurrency market even if आप यहाँ पे bitcoin को परचेज करते हैं। ये चीज को जरूर याद रखिएगा।
यहाँ पे फिर आता है एक और crypto, एक ऐसा टोकन जो यहाँ पे मर्ज होके सामने आया। यहाँ पे इसका नाम है ASI। अभी इसका टिकर नेम जो है वो FET के नाम से सामने आ रहा है, बट ये कॉम्बिनेशन है of which of Singularity and Ocean Protocol. अगर आपके किसी भी एक्सचेंज में ये तीनों के तीनों क्रिप्टोस पड़े होंगे तो वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ASI token यहाँ पे दिखने लगे होंगे। अगर आपने अपने क्रिप्टोज को यहाँ पे वॉलेट्स में रखा होगा तो यहाँ पे आपको एक स्वैपिंग मैकेनिज्म मिलेगा जिसके थ्रू आप अपने क्रिप्टोज को स्वैप करके ASI token बना सकते हैं। एंड इसकी कंप्लीट डिटेल के बारे में हमने बात करी थी, वो वीडियो आपको मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, जाके वो चेकआउट जरूर करिएगा। हाल फिलहाल इस टोकन की बात करें तो यस, तीन सबसे बड़े टोकन्स को मिलके ये टोकन सामने आया, Ocean Protocol, Singularity Net and Fetch dot A I. तीन ऐसे टोकन जो ऑलमोस्ट सबके पास पड़े थे, तीन ऐसे टोकन जिससे सब लोगों को उम्मीद थी। वेल, एक नया टोकन सामने आया एंड काफी अच्छी मार्केट कैप लेके बैठा। Currently sitting at twenty seventh position. ASI से उम्मीद है यस ऊपर जा सकता है। यहाँ पे अगर हम सेफ क्रिप्टोज की बात करें, वेल रेंडर का नाम भी यहाँ पे आता है, एक ऐसा टोकन जिसकी यूटिलिटी बहुत क्लियर है, जीपीयू पावर जो है वो प्रोवाइड करता है, which is a necessity for AI. अब यहाँ पे रेंडर के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे एक क्वेश्चन जो है वो हर कोई पूछता है। रेंडर ने यहाँ पे एक नया ऑल टाइम हाई ऑलरेडी बना दिया है इन 2024। यहाँ पे अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो अप्रॉक्सीमेटली 4 मंथ्स पहले यहाँ पे टच करा था समवेयर अराउंड thirteen dollars and sixty cents. वहां से आज के टाइम में नीचे आया है to six dollars and thirty five cents. Many people ask the question कि क्या यहाँ पे रेंडर का अपसाइड अब खत्म हो गया? वेल डेफिनेटली नॉट. अगर एआई यहाँ पे ग्रो होगा तो रेंडर भी यहाँ पे ग्रो होगा एंड इसी की उम्मीद हम लोग करते हैं। लुकिंग टू दी चार्ट्स, यहाँ पे रेंडर बहुत इजीली एक और नया ऑल टाइम हाई बना सकता है। काफी लोगों को उम्मीद है कि यहाँ पे easily five to six x के रिटर्न देखना अभी भी बाकी है। Five to six x means यहाँ से easily thirty to thirty five dollars तक रेंडर पहुंच सकता है। That is not my prediction, but yes, अगर आप सोशल मीडिया में जाते हो तो ये प्रेडिक्शंस आपको देखने को बहुत क्लियरली नजर आती है। ऐसा नहीं है एआई में कंपटीशन इंक्रीज नहीं हुआ है, एआई में कंपटीशन इंक्रीज हुआ है, बट उसी के साथ साथ यहाँ पे क्विकली बात कर ले कुछ पुराने क्रिप्टोज को लेके। The graph is another one जो यहाँ पे डेटा प्रोवाइड करता है, काफी अच्छा crypto है, many people are invested in Graph including myself. हम लोगों ने भी अपने पोर्टफोलियो में ग्राफ को ऐड करा। बिट टेंसर टाओ को बिल्कुल भी इग्नोर मत करिएगा। ऑल्दो हमारे पोर्टफोलियो में यहाँ पे बिट टेंसर टाओ नहीं है, बट यस काफी अच्छी पोजीशन में यहाँ पे टाओ बैठा हुआ है। लोगों को उम्मीद है कि 4 डिजिट तक यहाँ पे टाओ जा सकता है। अब वो कितना ऊपर जाता है कितना नहीं जाता, that only the time will tell. AI sector यहाँ पे कितना ग्रो होता है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। Another good crypto in the top 100 is Akash Network. Akash Network के बारे में यस हम लोगों ने बात करी थी previously. Currently sitting at three dollars and fifty two cents. The most interesting part is कि यहाँ पे 62.75% जो है वो ऑलरेडी सर्कुलेशन में आ रखे हैं।
यहाँ पे अगर हम प्रीवियस ऑल टाइम हाई की बात करते हैं that was in 2021 of almost eight dollars. यहाँ पे अगर हम लास्ट वन ईयर का चार्ट ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पे एक अच्छा सा चार्ट यहाँ पे नजर आता है, wherein the price of Akash Network has surely increase. 50 cent से आसपास ये था in the starting of the year. वहां से अगर हम लोग बात करें तो ये पहुंचा ऑलमोस्ट सिक्स डॉलर्स। ट्वेल्व एक्स रिटर्न जो है वो आकाश ने दिए थे इन अ टाइम जहां पे हम लोग बात कर रहे थे कि पीक जो है वो cryptocurrency मार्केट का नहीं आया। आकाश के पास काफी रूम है फॉर द ग्रोथ एंड इस चीज को भी याद रखिएगा बिकॉज एक ऐसा टोकन है इन दी मार्केट जो काफी अच्छे रिटर्न्स प्रीवियसली भी दे चुका है। अभी अपने ऑल टाइम हाई से काफी ज्यादा दूर है। बियर मार्केट में काफी ज्यादा नीचे आया था, but that does not mean कि ये रिकवर नहीं कर पाएगा। Akash is another good crypto जो मोस्ट ऑफ द होल्डर जो है ऑलरेडी होल्ड करके बैठे। बट ये तो वो क्रिप्टोज हो गए जो यहाँ पे टॉप में आते हैं, ये वो क्रिप्टोज हो गए जहां पे हमारी इन्वेस्टमेंट थोड़ा बहुत सेफ एंड सिक्योर फील करते हैं हम लोग while investing in them. But यहाँ पे जब हम लोग बात करते हैं हाई रिटर्न्स की, ऑब्वियसली हम वो क्रिप्टोज वो टोकन सर्च करते हैं मार्केट जो यहाँ पे लोअर कैप में चलते हैं या आउट ऑफ टॉप 100 में चलते हैं। उन लोगों की जहाँ पे उम्मीद रहती है to get into the top 100, well वो क्रिप्टोज इवेंचुअली होते हैं जो ज्यादा अच्छे रिटर्न देते हैं। ऑल्दो इस लिस्ट में बहुत सारे क्रिप्टोज आते हैं, बहुत ऐसे टोकन्स भी आते हैं जिन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म करा था in the last one year, but now because the market is down इनका प्राइस भी वापस नीचे फॉल हुआ है एंड ड्रास्टिकली फॉल हुआ है। यही चीज होती है लोअर कैप क्रिप्टोज की। जब मार्केट एक BULL SEASON में आगे बढ़ रही होती है या bitcoin का प्राइस इंक्रीज हो रहा होता है, ये काफी अच्छे रिटर्न देते हैं। ऑन द अदर हैंड जैसे ही bitcoin का प्राइस फॉल होता है ये प्लम्पेट डाउन करते हैं टू अ लेवल जहां पे आप इनको देखना नहीं चाहते in your portfolio. One of such crypto is aioz network. Aioz में हम लोगों की होल्डिंग है एंड यस अभी के टाइम में अगर हम लोग बात करें तो aioz is one of those token जिसमें हम लोगों ने डीसीए करा। डीसीए करा समवेयर अराउंड 45 सेंट्स के आसपास। लास्ट वन ईयर का अगर हम यहाँ पे डेटा देखें तो 2782% अप, काफी बड़ा नंबर है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें ईयर की स्टार्टिंग में ये बैठा था somewhere approximately 1 cents, currently sitting at 42 cents. 42x return ये ऑलरेडी दे चुका है अपने इन्वेस्टर्स को। That is something for you to understand. Market जब भी बुलिश रहेगी ये सारे के सारे क्रिप्टोज वापस पंप करेंगे। इट डज नॉट मीन कि crypto जो है वो डेड हो गए हैं या इनमें वो पंप नजर नहीं आ रहा। आज के टाइम में आप इन क्रिप्टोज को लेके नर्वस हो सकते हो। ये लोअर कैप क्रिप्टोज हमेशा ऐसा ही परफॉर्म करते हैं, but once the market starts to move the upper side, well ये क्रिप्टोज भी BOUNCE BACK करेंगे एंड एक अच्छा खासा BOUNCE BACK यहाँ पे हमें देखने को मिल सकता है। aioz was there in the previous bull cycle. यहाँ पे इसने टच करा था two dollars and sixty seven cents. It is down almost 84.27% from its previous all time high. And yes, एक ऐसा crypto है जिसके बारे में हर कोई बात कर रहा है। अगर आप यहाँ पे ए आई क्रिप्टोज को सर्च करोगे तो aioz का नाम यहाँ पे डेफिनेटली सामने आएगा।
काफ़ी अच्छा crypto है and that is the reason हम लोग यहाँ पे इसको होल्ड कर रहे हैं। यहाँ पे आता है आर्क्रम। आर्क्रम के बारे में यूटिलिटी काफ़ी पुरानी है, बट आर्क्रम को आज के टाइम में लोग देख रहे हैं जब यहाँ पे लोग फिगर आउट कर रहे हैं कि जर्मनी गवर्नमेंट के पास कितने bitcoin बचे हुए हैं। आप लोगों को काफ़ी स्क्रीनशॉट्स मिलेंगे ऑन ट्विटर सेइंग कि अब जर्मनी के पास इतने bitcoin बचे हैं, एंड वही चीज़ यहाँ पे आर्क्रम करता है, एक डेटा प्रोवाइड करता है वॉलेट एड्रेसेस का, कितना वॉलेट एड्रेस में कितने bitcoin पड़े हैं या कितने और क्रिप्टोज पड़े हैं। डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग बात करते हैं रेगुलेशंस की। वेल, ये crypto काफ़ी अच्छा काम आ सकता है to the governments. Currently sitting at one dollar and forty four cents. Binance launch pad का एक और प्रोडक्ट, बाइनेंस लॉन्च पैड के बारे में हम लोग सब जानते हैं, काफ़ी अच्छे उनके टोकन्स यहाँ पे परफॉर्म करते हैं in the first bull season. Currently down 2.58% in the last one day. Last one year की बात करें it is up only 93%। अगर आप लोग यहाँ पे डेटा देखना चाहते हो किसी भी वॉलेट का तो आप यहाँ पे जाके सर्च भी कर सकते हो। अगर वो नाम यहाँ पे होगा तो डेफिनेटली उसका डेटा जो है वो सामने आ जाएगा। But I would still say कि इसको देख के अपने क्रिप्टोज को परचेज ना करें। काफ़ी लोग क्या करते हैं, कोई बड़ा इन्फ्लुएंसर है उसका नाम यहाँ पे सर्च करा, उसका नाम सामने आया, उसका वॉलेट सामने आया, तो जो भी वहाँ पे क्रिप्टोज या टोकन दिखाई देते हैं उसमें वो इन्वेस्ट कर देते हैं। वेल अंडरस्टैंड, ये एक मार्केटिंग टैक्टिक्स भी होती है जहाँ पे काफ़ी ऐसे लोग हैं जो कुछ अमाउंट का टोकन या क्रिप्टोज वहाँ पे सेंड करते हैं ताकि आर क्रम में वो आपको दिखाई दे। एंड जैसे ही आपको दिखाई देता है आप इस अंडरस्टैंडिंग में आते हो कि यार ये तो पर्सनली इसने बाय करा है, हम लोगों के पास भी वो होना चाहिए, तो ये चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिएगा। फिलहाल आर्क्रम की हमने यूटिलिटी की बात करी, आर्क्रम कहाँ पे यूज़ हो सकता है उसकी बात करी, बाइनेंस लॉन्च पैड का प्रोडक्ट है उसके बारे में भी आपको बताया। प्रीवियसली बाइनेंस लॉन्च पैड के प्रोडक्ट्स ने काफ़ी अच्छा करा, ये हम सब लोग जानते हैं। तो यस, आर्क्रम भी हमारी लिस्ट में आता है जहाँ पे हम इसको बोल सकते हैं सेफ crypto, बट because ये टॉप 100 के बाहर है तो थोड़ा बहुत रिस्क यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जरूर। Coming on to the next token जो मार्केट में आता है, एआई सेक्टर में आता है, बट ये हाल फिलहाल में लॉन्च हुआ है तो थोड़ा सोच समझ के आपने यहाँ पे इन्वेस्ट करना। एंड इस टोकन का नाम है aioz network. Circulation supply की जहाँ पे हम लोग बात करते हैं ओनली 11.88% जो है वो मार्केट में आ रखी है। It is a direct competition to Render, जैसे कि हम लोगों ने बात करी थी while speaking about Render, AI में यहाँ पे कंपटीशन इंक्रीज हो रहा है। नॉट ओनली एआई, यहाँ पे कोई भी कैटेगरी आप देखोगे तो वहाँ पे कंपटीशन इंक्रीज हो रहा है। बट इंक्रीज कंपटीशन के साथ हमने एक चीज़ ज़रूर माइंड में रखनी है, वो क्रिप्टोज, वो टोकन जो हाल फिलहाल में यहाँ पे लॉन्च हुए उनका प्राइस डिप हमें देखने को मिलता है। एंड वही चीज़ हमें aioz network में यहाँ पे देखने को मिल रही है। Coming down from six dollars and thirty three cents to somewhere around two dollars and forty cents. Circulation supply भी इतनी अच्छी अमेजिंग नहीं है, तो यस मार्केट में टोकन्स हम लोग उम्मीद करते हैं कि इसके अनलॉक्स होंगे। टोकन्स अनलॉक्स होते हैं, अगर मार्केट यहाँ पे डिप में रहती है तो इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा फॉल हो सकता है। हम लोगों ने अभी तक एक ही लॉट इसका परचेज करा है at somewhere around three to four dollars के आसपास, बट उससे ज़्यादा लॉट्स अभी हमने परचेज नहीं करे। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका previous all time high six dollars and forty five cents का। नया टोकन है इन दी मार्केट, बच के ज़रूर रहिएगा। अगर ये परफॉर्म करता है तो काफ़ी अमेजिंग रिटर्न दे सकता है, बट अगर ये परफॉर्म नहीं करता टू आर एक्सपेक्टेशन वेल, यहाँ पे आपका रिस्क काफी ज्यादा इंक्रीज होता है। I am not buying any further lots. जैसे ही हम इसको परचेज करेंगे हम आपको बता देंगे ना। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं कराए तो ज्वाइन जरूर करिएगा। Our target for aioz net for the second lot is somewhere around two dollars. Two dollars के अगर नीचे आता है तो बहुत अमेजिंग रहेगा हम लोगों के लिए। बट अगर टू डॉलर्स के आसपास भी आता है तो यस, सेकेंड लॉट हम लोग परचेज करेंगे एंड उसके बाद दो लॉट्स और बच जाते हैं, जो कि हम हमेशा हर एक टोकन के साथ करते हैं। The next token we are going to speak about is paal AI. Paal AI का प्राइस यहाँ पे फॉल हुआ। लास्ट वन मंथ की बात करें 26%। यहाँ पे ईयर टिल डेट बात करते हैं तो पिक्चर एकदम चेंज होती हुई नजर आती है। बट यहाँ पे इसने टच करा था समवेयर अराउंड 77 सेंट 79 सेंट्स, वहां से डाउन है काफी ज्यादा। इनफैक्ट अगर प्रीवियस ऑल टाइम हाई देखते हैं तो 86 सेंट्स तक ये गया था, 78% down in the current scenario. क्या paal ai यहाँ पे रिकवर कर सकता है? Well I surely think so. अगर एआई सेक्टर यहाँ पे बुलिश रहता है, bitcoin यहाँ पे बुलिश रहता है, तो paal ai यहाँ पे बहुत ईजिली जो है वो रिकवर कर सकता है, जो भी यहाँ पे लॉसेज हमें देखने को मिले। एंड यही चीज़ है जो यहाँ पे लो कैप क्रिप्टोज में हमेशा आपको देखने को मिलेगी। अगर आपका पूरा पोर्टफोलियो जो है वो लो कैप क्रिप्टोज का है, I am definitely sure कि यहाँ पे काफी ज्यादा नीचे आपका पोर्टफोलियो आया होगा फ्रॉम दी हाइज जो अभी हमने हाल फिलहाल में टच करे थे 3 से 4 महीने पहले। एंड वही चीज यहाँ पे भी देखने को मिल रही है। But that does not mean कि हम यहाँ पे पाल को सेल ऑफ कर रहे हैं मार्केट में। व्हाट दैट मीन्स इज कि अगर हमारे पास एडिशनल फंड्स आते हैं तो हम यहाँ पे पाल में इन्वेस्ट करेंगे, बिकॉज ये टोकन ने प्रीवियसली भी यहाँ पे काफी अच्छा परफॉर्म करा है जहाँ पे मार्केट बुलिश थी। And that is exactly what we expect from paal in the way future अगर मार्केट यहाँ पे पॉजिटिव रहती है। अब ये चीज में फोकस करना काफी इंपॉर्टेंट है। पाल अगेन एक रिस्की crypto डेफिनेटली है। एंड रिस्की की जहां पे हम लोग बात करते हैं 0x0, 0x0 काफी ज्यादा नीचे आया, 38.67%। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, दैट वाज 49 से 73% डाउन है। 0x0 की अगर हम सर्कुलेशन सप्लाई की बात करते हैं, अगेन 86% जो है वो मार्केट में आ चुकी है। टोकनॉमिक्स के अकॉर्डिंगली paal ai एंड 0x0 काफी सेफ एंड सिक्योर लगते हैं। बट अगेन मार्केट जब तक यहाँ पे वापस से रीगेन नहीं करेगी वो मोमेंटम, ये दोनों के दोनों टोकन जो है वो रीगेन नहीं करेंगे वो अपर साइड जो उन्होंने हाल फिलहाल में देखा था। बट अगर हम एक लॉन्ग पिक्चर की बात करते हैं तो यस, अगर आपके पास फंड्स हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे डीसीए करना बनता है। काफी लोगों के क्वेश्चंस आए थे कि कहाँ से हम इसको परचेज कर सकते हैं, तो मार्केट में जाके आप देख सकते हो 0x0 जो है वो बिटगेट पे यहाँ पे लिस्टेड है। So if you are using Bitget तो आप लोग वहां से परचेज कर सकते हो, और कॉइनेक्स जहां से आप परचेज कर सकते हो। अगर आपको डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज यूज करना आता है तो यूनिस्वैप में आपको खरीदने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे बात करते हैं एक और लो कैप क्रिप्टोज की, जहाँ पे आपका रिस्क थोड़ा और इंक्रीज हो जाता है। जितना आप नीचे जाते जाते हो उतना ज़्यादा आपका रिस्क इंक्रीज होता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। एंड इसके बारे में हमने काफ़ी बार बात करी। लास्ट वन ईयर में it is up 307%, लास्ट वन मंथ में it is down almost 50%। अगर हम यहाँ पे ओवरऑल सिनेरियो देखें of last one year of paal ai, यहाँ पे ये पहुंचा था two dollars and two cents, currently sitting at 28 cents.
हम लोग ये बहुत ईजिली बोल सकते हैं कि टेन एक्स ऊपर तो नहीं गया बट टेन एक्स नीचे ज़रूर आ चुका है पाम AI। यहाँ पे आपका रिस्क और ज़्यादा इंक्रीज होता है, इसके बारे में हमने डिस्कस करा है। बट यहाँ पे the most important fact, palm AI भी यहाँ पे ग्रो होगा। अगर मार्केट में ये रहता है, यहाँ पे डेवलपर्स काम करते रहते हैं, तो डेफिनेटली वो सारे crypto जिन्होंने यहाँ पे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्ड करा था टू दी मार्केट, वो आगे भी रिस्पॉन्ड करेंगे। All you need to do is कि आपने फिगर आउट करना पड़ेगा कि यहाँ पे आप रिस्क कितना ज़्यादा लेना चाहते हो अपने पोर्टफोलियो के साथ। Do you want to take the least risk? तो यहाँ पे टॉप क्रिप्टोज आप परचेज करके साइड लाइन हो जाइए। Something for you to understand, this is not a financial advice, हम लोग आपके फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं है। I am just telling you जो मैं अपने पोर्टफोलियो के साथ कर रहा हूँ। आई एम टेलिंग यू जो मैंने यहाँ पे ए आई क्रिप्टोज में अपने पोर्टफोलियो के साथ अभी तक करा, कौन कौन से क्रिप्टोज हमने परचेज करके अपने पोर्टफोलियो में रखे एंड उनसे मैं क्या उम्मीद करता हूँ in the future. Definitely the lower cap cryptos has tumbled down, not only in AI sector but अगर हम यहाँ पे गेमिंग की भी बात करें, यहाँ पे हम मीम्स की भी बात करें, यहाँ पे हम आर डब्ल्यू ए या किसी भी कैटेगरी में बात करें, जो लोअर कैप क्रिप्टोज हैं उनमें ज़्यादा फॉल देखने को मिलता है। But on the other hand जब मार्केट मोमेंटम पकड़ती है to the upper side, lower cap cryptos यहाँ पे काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देते हैं एंड इसमें मुझे कोई डाउट नहीं है। That is probably one of the reason मैं मार्केट में पाल 0x0 या पाम AI को मार्केट में सेल ऑफ नहीं कर रहा हूँ एट सच अ लो। यहाँ पे मैं उनको होल्ड करके रख रहा हूँ। अगर मैं उनमें DCA नहीं कर सकता तो all I can do is hold on to them. यहाँ पे डेफिनेटली जो टॉप के क्रिप्टोज हैं, अगर इनमें मेरा DCA करने का मन करा तो मैं डेफिनेटली करूंगा, क्योंकि हमने अपना पोर्टफोलियो ऐसा डिजाइन कर रखा है जहां पे हमारे पास टॉप क्रिप्टोज में ज़्यादा पैसा इन्वेस्टेड है, लोअर कैप क्रिप्टोज में कम पैसा इन्वेस्टेड है। तो यस, एक बैलेंस जो है हमने अपने पोर्टफोलियो के साथ बना रखा है in all the categories. That is something for you to understand, because काफ़ी लोग यहाँ पे अपने पोर्टफोलियो के साथ काफ़ी रिस्की इन्वेस्टमेंट करते हैं। वो ये सोचते हैं कि first we should invest in hundred X cryptos, fifty X cryptos, पाँच से दस एक्स क्रिप्टोज में तो कौन ही इन्वेस्ट करता है। वेल थिंक अबाउट इट, अगर आप एक बैलेंस बना के चलते हो in any of the category, you will be far better off. And वही चीज़ आज के टाइम में यहाँ पे शो हो रही है। ऑल दोज पीपल जिनके पोर्टफोलियो में खाली लोअर कैप क्रिप्टोज है, वो मार्केट में नर्वस हो रहे हैं, वो मार्केट में डर रहे हैं। इनफैक्ट जिनके पास हायर कैप क्रिप्टोज भी है वो भी मार्केट में नर्वस तो हो रहे हैं, बट उनको उम्मीद है कि टॉप के क्रिप्टोज तो हमें रिटर्न दे जाएंगे, lower cap cryptos will they survive this fall. ये एक डाउट जो है वो हमेशा बना रहता है and that is why we say balance your portfolio. किस crypto में कितना रिस्क लेना है, well that completely depends on your research. Well ये कुछ ऐसे क्रिप्टोज हैं जहां पे हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट्स करी है एंड यस अभी तक उन्होंने ठीक ठाक परफॉर्म करा, not exactly according to our expectation, but वो एक ऐसे लेवल में जरूर आ गए हैं जहां पे DCA करने का एक लूक्रेटिव ऑफर हमें मिल रहा है। Will we do it, will we not do it? Well वो कंप्लीटली डिपेंड करता है कि यहाँ पे हम और कितने फंड्स जो है वो इकट्ठा कर सकते हैं। AI सेक्टर में आप लोगों ने कितने क्रिप्टोज परचेज करे and which is your biggest holding in AI, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.